डेस्क पर परीक्षा की कॉपी और सामने मनोरंजन का पूरा साधन। कुछ ऐसा ही वीडियो Bihar के नालंदा से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ग्यारहवीं की बायोलॉजी की परीक्षा थी और सरकारी स्कूल के बच्चे क्लासरूम में टीवी स्क्रीन पर गाना प्ले कर परीक्षा दे रहे हैं। इतना ही नहीं, छात्र परीक्षा हॉल में खुलेआम मोबाइल लेकर चोरी करते भी नजर आए। स्मार्ट क्लास के तहत क्लासरूम में टीवी को लगाया गया है। वायरल वीडियो जिले के इस्लामपुर प्रखंड अंतर्गत बौरी सराय गांव स्थित उच्च माध्यमिक विद्यालय बौरी सराय का है। स्कूल में ग्यारहवीं की परीक्षा चल रही थी। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस वीडियो को सोमवार का बताया जा रहा है। उस दिन बायोलॉजी की परीक्षा चल रही थी। वायरल हो रहे वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस प्रकार से छात्र एक दूसरे के पास बैठकर परीक्षा दे रहे हैं। कुछ छात्र हाथों में मोबाइल फोन भी लिए हैं। छात्र परीक्षा देने के साथ साथ खुलेआम मस्ती कर रहे हैं, जिसका वीडियो भी बनाया गया और वायरल भी किया गया है। बेपरवाह होकर मोबाइल से परीक्षा के दौरान चोरी भी की जा रही है। सबसे बड़ी लापरवाही ये सामने आई कि परीक्षा के दौरान एक शिक्षक भी मौजूद नहीं है। वीडियो वायरल होने के बाद कहीं ना कहीं शिक्षा विभाग की पोल जरूर खुल रही है। इसको लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी केशव प्रसाद ने बताया कि मामले की जानकारी मिली है। वायरल वीडियो की जांच की जा रही है। जांच के बाद दोषी पाए जाने पर वहां मौजूद शिक्षक पर कार्रवाई की जाएगी। जांच के दौरान बीईओ को आदेश दिया गया है। उन्होंने ये भी बताया कि इस तरह का वीडियो वायरल हुआ है तो गलत है और कार्रवाई की जाएगी। वैसे इस वीडियो पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं।